तो दोस्तो आज में सेयर कर रहे हूं आलू और साबुदाने का बहुत ज़्यादा चटपटा कुरकुरा नास्ता तो आप देख सकते हैं ये नास्ता बाहर से जितना ही क्रिस्प है उतना ही अंदर से सौफ्ट बना है तो आए हम इस नास्ते को बनाते हैं इस नास्ते को बनाने के लिए हम लेंगे एक कप साबुदाना इनको हम दो से तीन बार अच्छे से धुल लेंगे जिससे साबुदाने के ऊपर लगा पाउडर अच्छे से साफ हो जाए तो देखिए दो बार मैंने धुल लिया है धुलने के बाद हम इसके अंदर पानी डाले जिसे साबुदाना अच्छे से डूब जाए अब हम इन्हें दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे दो घंटे हो गया है और साबुदाना अच्छे से फूल गया है और ये सॉफ्ट भी हो गया है इन्हें हम रखते हैं एक तरफ गैस पर हम पैन रखेंगे पैन में हम डालें दो से तीन चम्मस मुनफाली के दाने में प्लेम पे 2-3 मिनटा भून लेंगे 2-3 मिनट हो गए हैं अब हम इन्हें एक ब्लेट में लिएगा और इनके प्लेटेर निकाल लेंगे अब हम in owners jar में रहात्पत्स आज़ी बंब लेंगे दो उगले आलो लिये हैं, इनको मैंने कदुकस कर लिया है, आप चाहे तो मैस करके भी ले सकते हैं, और इसके अंदर हम डालेंगे ये साबुदानी, जो हमने भीगो कर रखा था, अब हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ टमाटर, तो यहां मैंने एक बड़े साइज का टम अब हम इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से मसलते हुए मिलाएंगे, जिससे सभी चीजें अच्छे से मिक्स हो जाएं और यह बाइंड होने लगे, तो इसे चेक कर लेंगे, मुठी में तबाकर यह अच्छे से बाइंड हो रहा है, तो हाथ में हम थोड़ा सा ओयल लगा लेंगे, जिससे यह चिपके नहीं, और थोड़ा सा मिस्टर लेकर इसे हम लड़्डू का सेव दे देंगे, आप चाहे तो इसे टिकी का सेव देकर भ अब हम चलते हैं इन्हें फ्राई करने, फ्राई करने के लिए मैंने उयल गरम कर लिया है, इसमें हम एक एक करके डाल देंगे, सभी को टालने के बाद हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे, जब एक तरफ से अच्छे से सिक जायए 1955 पल्टें अन्य भी दूसरी तो थोड़े से मैं हरी मिर्च भी इनके साथ फ्राई कर ले रही हूँ, बड़ों के साथ ये बहुत टेस्टी लगते हैं, तो ये देखिए, लग रहा है न, देखने में ही इतने क्रिस्पी और चटपटे, इन्हें आप ब्रत में भी बना सकते हैं, तो चलिए मैं इन्हें तो आने वाले वीडियो का लोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, तो फिर मिलते हैं एक नई देखिए के साथ धन्यवाद,